तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आप इंस्टॉर कर सकते हो ISO फाइल वाली गेम को अपने गमर्डिस सिस्टम के अंदर मेरे पास यहां पर फीफा का सेटप है फीफा 17 और यह जो है इस फाइल है तो मैं इस फाइल को इंस्टॉर करके आपको दिखाँगा मतलब की शिदा इसी गेम को इस पर दिखाँगा जो कि है ISO, ISO भाइल यह तो बहुत इजी है इसको इंस्तॉर करना लिगी इस स्टार्ट करते हैं सीखना तो यह जो मैंठरं में आपको बताने वाला हूं यह काम करेगा Windows 7, Windows 8 और Windows 10 यानि कि Windows 7 के बाद जिदनी भी Windows हैं उन सब के अंदर यह काम करेगा तो टेंशन की बात नहीं है आपको कोई extra software नहीं चाहिए जो software है पहले से आपकी Windows के अंदर होता है इस चीज़ के लिए लेकिन अगर आप ISO फाइल की game queen store करना चाहते हैं Windows XP के लिए या Windows XP से पुराने वाले जो version है Windows के उसके लिए तो उस case में आपको किसी अलग software की ज़रुद पढ़ सकती है तो इसके उपर भी मैंने वीडियो बनाई है तो description में आपको link दे दूँगा फिलाल हम उनके लिए वीडियो बना रहा हूं जो Windows 7, Windows 8 या Windows 7 के आगे जिनने भी version है उनको use करते है तो अपनी IISO फाइल के पास जहां पर भी आपने IISO फाइल को save करके रखा है वहां पर जाएगी चूज किजिए इस फाइल को फिर right click और फिर mount की option होगी आपके पास जैसे ही आप mount करोगे basically होगा क्या इस फाइल की जो है अलग से एक drive बन जाएगी आपके computer system में तो माँट पर क्लिक करते हैं और इसकी drive बन गई तो अगर मैं this PC में जाओ तो यहां पर आप देख सकते हो FIFA 17 की अलग से drive बन के आ गई है जैसे CD drive होती है वो वाली option यहां पर आ चुकिए उस FIFA 17 की और अगर मैं इस पर right click करता हूँ तो आप देख सकते हो मेरे पास यहां पर eject की option है जैसी CD's में होती है CD's के case में तो जैसे में इसको eject करूँगा तो यह यहां से हट जाएगी तो इस तरह से आप ला सकते हो इस drive को और हटा जाएगी तो अब क्या करते हैं अब इंस्टॉल करेंगे हम उस game को FIFA 17 को तो फिर से जाएंगे हम कहां पर FIFA 17 की ISO फाइल में यह रही राइट लिक और फिर माउंट करेंगे और यहां पर आप देख सकते हो फिर से क्या बनके आगे हमारे पास H drive वो अलग से drive बनके आगे हमारे पास एक हमारे FIFA 17 के लिए अब इसको क्या करतों को तरह के अब उफन करेंगे और यहां पर let's go अनुएर मिल act इंस्टॉल करने में तो iso file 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 वाली पिर इसको क्या कर देंगे फीफा, okay, FIFA, okay, folder बन गया, आप setup में वापिस आते हैं, और location चूज कर लेते हैं, कि कहां पर हमें इंस्टाल करना है इसको, तो program files ये रही, program file, okay, FIFA folder के अंदर, और FIFA folder के अंदर होगी ये install, और next, और यहां पर आप extra languages चूज कर सकते हो, main language है, वो है English, okay, तो next, और यहां पर icon के लिए, और next, और फिर install, और yes, यहां पर, okay, तो automatically copies this content, okay, आपकी file के content है, वो automatically copy हो जाएगा, अगर आप जाते हो, तो yes, और हो गया, अब जो है, ये game install हो रही है, okay, तो wait करते हैं, okay, तो चलो wait करते हैं तब तक, और ये game install हो चुकी है, और मेरा थोबड़ बदने frame में आ रहा है कि नहीं, okay, तो ये install हो चुकी है, और यहां पर हमें और शायद चीज़े चाहिए होगी, completing the FIFA 17 installation, मेरे को लगा FIFA 18 है, मेरे बाँ से और रहा है, okay, तो ये सब कुछ tick-tick कर देना है, okay, और finish, okay, देखते हैं कि अब ये game काम कर रही है कि नहीं, okay, उससे बहले ये सारी चीज़े भी install करना पड़ेगी, तो थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, इसको भी installation में लगा देता हूँ, okay, ये हो गया, setup successfully, okay, close किया इसको, and extracting file, okay, थोड़ा सा और वेट कीजिए, okay, guys, तो यहाँ पे गुच इस तरगा आचुका हैं हमारे बास, okay, तो इसको continue नहीं कर सकते, अभी हम, save किया, save, okay, save, छोड़ो यार, close करो इसको, okay, close किया, और ये रही FIFA 17 हमारे बास, okay, अपने आप लाँच होगी, okay, English, और फिर save, okay, language, हम English लेंगे, और save कर देंगे, okay, और cancel, और यहाँ पे FIFA 17 का लोगो बन चुका है, okay, तो लाँच करते हम इसको यहाँ से देखते हैं की काम कर रही है कि नहीं, okay, license file, generated play, ये, FIFA, okay, download होगी, थोड़ी सी चला कि देखता हूँ की चल रही है कि नहीं, ये, FIFA 17 चल पड़ी है, okay, तो इस तरह से आप ISO फाइल की गेम्स को इंस्टॉल कर सकते हो, बेसिकली बहुत इसी है, अगर आपके पास Windows 7 या Windows 8 या Windows 7 के अपर इतनी भी बजन है, अगर आपके पास उन में से कोई भी एक है, तो आप बहुत इसली ISO फाइल को इंस्टॉल कर सक आप पावर, ISO, सॉफ्ट्वेर को इंस्टॉल कर सकते हो अपने सिस्टम में, और वहां से भी आप इस साथी चीजे कर सकते हो, उसके ओपर मैंने वीडियो बनाई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, okay, तो आप मैं गेम कहलेता हूं थोड़ देर, बाइ-बाइ कर सकते हैं, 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 क झाल, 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 झाल